हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि formula ke Aadhar पर Normalisation कैसे किया जाता है और एक एग्जाम्पल के द्वारा आप लोगों को बताएंगे। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आती हो तो लाइक जरूर करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों चलिए हम आप लोगों को बताते हैं। जैसे कि आप लोगों को जानकारी होगी कि इम्पोर्टेंट नोटिस के द्वारा आप लोगों को बताया गया था कि आप लोगों को इस formula ke Aadhar पर Normalisation किया जाएगा और एग्जाम्पल भी आप लोगों को दिया गया था और इसी के आधार पर आज हम आप लोगों को बताएंगे कि इस formula ke Aadhar पर किस तरह Normalisation किया जाता है। तो दोस्तों उससे पहले हम समझ लेते हैं कि Normalisation की ज़रूरत क्यों पड़ी। यानी दोस्तों कोई एग्ज़ाम जब एक से अधिक दिन का पेपर का होता है और प्रत्येक दिन का अलग-अलग शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है, तो ऐसे में स्टूडेंट के द्वारा विरोध किया गया था कि हमारे शिफ्ट में easy question, sorry hard question और दूसरे शिफ्ट में इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और इसी के विरोध जो किया गया बच्चों के द्वारा और इसी के चलते Normalisation सिस्टम की शुरुआत किया गया। और क्या होता है Normalisation सिस्टम, यानी Normalisation सिस्टम के तहत पेपर कठिन था इसका स्तर तय किया जाता है और इसके आधार पर अंक निर्धारित किए जाते हैं। मान लीजिए कि परीक्षा के पहले दिन कठिन पेपर था तो अनुमान लगा लिया गया कि पेपर कठिन था तो सत्तर नंबर भी ले आए बच्चे और उनका मान अगर कोई और एग्जाम में जिसका इजी क्वेश्चन था उसमें बच्चे हंड्रेड ले आए तो उन दोनों मार्क्स को इक्वल किया जाता है, यानी सत्तर वाले बच्चे जो मार्क्स लाए हैं उनका हंड्रेड कर दिया जाता है और जो इजी शिफ्ट में बच्चे हंड्रेड लाए हैं तो उसे इजी का हंड्रेड में हंड्रेड माना जाता है। यानी दोस्तों औसत कर दिया जाता है, जो आपका मार्क्स आया है कठिन पेपर और इजी पेपर का औसत कर दिया जाता है और इसी के आधार पर Normalisation किया जाता है। और आगे हम आप लोगों को बताते हैं कि किस तरह formula ke Aadhar पर Normalisation किया जाता है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस formula ke Aadhar पर आप लोगों के लिए लेके आए हैं। यानी दोस्तों आप लोग किसी एग्जाम में, जिस एग्जाम में Normalisation होती है और इस एग्जाम में आपका मार्क्स अगर सत्तर आ रहा है और टॉप स्टूडेंट एवरेज यानी सभी शिफ्ट में एवरेज स्टूडेंट का मार्क्स अस्सी आ रहा है और सभी शिफ्ट में का एवरेज यानी सभी शिफ्ट का एवरेज अगर साठ आ रहा है, उसके बाद टॉप स्टूडेंट एवरेज यानी आपके शिफ्ट का यानी your, your shift यानी आपके शिफ्ट का औसत जो है एवरेज स्टूडेंट का सत्तर आ रहा है और आपके शिफ्ट का एवरेज अगर साठ आ रहा है, ठीक इसी प्रकार formula पे पुट किया जाता है। यानी दोस्तों अगर आप लोगों का मार्क्स किसी एग्जाम में सत्तर आ रही हो और उस एग्जाम में टॉप स्टूडेंट एवरेज यानी सभी शिफ्ट में जो बच्चे का मार्क्स है अगर अस्सी आ रही है तो उसके आधार पर मार्क्स पुट किया जाता है। उसके बाद सभी शिफ्ट का एवरेज किया जाता है। उसके बाद टॉप स्टूडेंट एवरेज यानी your shift यानी आपके शिफ्ट का जो बच्चे का औसत एवरेज रहा उसको किया जाता है। मान लीजिए कि आपका भी बच्चे का औसत जो है सत्तर ही रहा है और आपका भी मार्क्स सत्तर ही रहा है और आपके शिफ्ट का एवरेज साठ रहा है, उसी के आधार पर इन सारे मान को पुट किया जाता है जो आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद इस formula को पे पुट करके बैठाया जाता है और ठीक इसी प्रकार आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग का जो आपका मार्क्स था वह सेवेंटी था और इस तरह जो formula पे पुट करने के बाद जो मार्क्स बन रही है वह एट्टी यानी अस्सी बन रही है और इसी के आधार पर आप लोगों का Normalisation सिस्टम में मार्क्स बढ़ाया जाता है। यानी दोस्तों रियल मार्क्स आपका सेवेंटी था और Normalisation करने के बाद आप मार्क्स आप लोगों का एट्टी हो गया यानी अस्सी। तो दोस्तों Normalisation सिस्टम में पाँच मार्क्स भी बढ़ते हैं, दस भी बढ़ते हैं, पंद्रह भी बढ़ते हैं और बीस भी बढ़ते हैं। तो दोस्तों उस आधार पर तय किया जाता है कि आपके शिफ्ट में बच्चे का औसत कितना रहा और इजी शिफ्ट में बच्चे का औसत कितना रहा। तो दोस्तों इसी के आधार पर मार्क्स बढ़ाया जाता है और इसी के आधार पर कितने मार्क्स बढ़ते हैं वो हार्ड शिफ्ट और इजी शिफ्ट के क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। तो दोस्तों अभी तक आप लोग समझ गए होंगे और उम्मीद करते हैं कि अभी भी आपके मन में कोई सवाल अगर होगी तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आगे की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you watching.